नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News.
मौसम की जानकारी, देश के मैदानी राज्यों में फिर करवट लेगा मौसम। अगले कई दिन हाड़ कपा देने वाली ठंड के साथ बारिश की भी संभावना। मैदानी राज्यों में एक बार फिर मौसम में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। दो फरवरी को मध्यम श्रेणी का वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भारत में प्रवेश हो रहा है, जिस कारण मौसम एक बार फिर पलटी मारने वाला है। दो फरवरी से पांच फरवरी तक उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लेह लद्दाख पर भारी मात्रा में हिमपात और वहीं मैदानी राज्यों में हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, सिक्किम, पश्चिम बंगाल तक भारी मात्रा में बारिश की गतिविधियां होने वाली हैं। वहीं सीमित स्थानों पर ओलावृष्टि होने की भी प्रबल संभावनाएं बन रही हैं। इस दौरान पवनों की गति तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होने वाली है। पश्चिमी व दक्षिणी हरियाणा के जिलों की बात करें तो सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़ पर कम प्रभाव रहने वाला है। इन जिलों में हल्की बारिश या बूंदाबांदी का तीन फरवरी को दोपहर बाद प्रभाव देखने को मिलेगा। वहीं जिला महेंद्रगढ़ मौसम प्रणाली द्वारा केवल कनीना पर ठीक ठाक प्रभाव रहेगा, जबकि नारनौल, महेंद्रगढ़, सतनाली, अटेली मंडी, नांगल चौधरी को दोपहर बाद हल्की बारिश तो वहीं बूंदाबांदी की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। वहीं आठ फरवरी को एक बार फिर एक से दो स्थानों पर बिखराव वाली बारिश की गतिविधियां देखी जा सकती हैं। एस्टेट के कुछ विद्यार्थियों को करवानी होगी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी द्वारा हरियाणा अध्यापक पात्रता यानी एस्टेट परीक्षा 2021 के अभ्यर्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए आईआरआईएस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण करने का अवसर प्रदान किया जा रहा है। अनुपस्थित रहे अभ्यर्थी तीन व चार फरवरी को प्रातः नौ बजे से लेकर सायं पाँच बजे तक बोर्ड मुख्यालय भिवानी में उपस्थित होकर अपनी आईआरआईएस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं। हरियाणा पंचायत चुनाव के लिए करना होगा और इंतजार, हाईकोर्ट में अब इस दिन होगी सुनवाई। हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर अभी और इंतजार करना होगा। यह मामला पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में विचाराधीन है। हाईकोर्ट में पहले 18 जनवरी को सुनवाई होनी थी, जिसे टालकर अब 8 जनवरी कर दिया गया था। पर अभी हाईकोर्ट की वेबसाइट पर इस मामले में सुनवाई की तारीख 22 सितंबर 2022 दिखाई दे रही है, लेकिन ये सही नहीं है। अभी हाईकोर्ट की छुट्टियां चल रही हैं, जिस कारण अभी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। बाईस सितंबर की तारीख हाईकोर्ट ने नहीं दी है, यह कर्मचारियों की गलती के कारण हुआ है। अभी संभावना है कि पंचायत चुनाव को लेकर आठ फरवरी को सुनवाई हो जाए। यदि इस दिन भी सुनवाई नहीं होती है तो इस केस से जुड़े वकील हाईकोर्ट में नई तारीख के लिए एप्लीकेशन डाल सकते हैं। यूनियन बजट पर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा बोले, आंकड़ों के खेल में उलझे खोखले बजट ने हर वर्ग को किया निराश। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने केंद्रीय बजट पर अपनी तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि बजट ने नौकरी पेशा आम आदमी से लेकर किसान कारोबारी समेत तमाम वर्गों को निराश किया है।
जहां आसमान छूती महंगाई से राहत और रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए इस बजट में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया, वहीं नौकरी पेशा वर्ग के लोगों को इनकम टैक्स लिमिट की छूट न बढ़ाए जाने से निराशा हाथ लगी है। वहीं पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस और खाद्य पदार्थों की कीमतों में लगी आग ने आम आदमी के घर का बजट बुरी तरह से बिगाड़ दिया है। आंकड़ों के खेल में उलझा यह बजट पूरी तरह से खोखला है। उन्होंने कहा कि 2022 में किसानों की आय दोगुनी करने का दावा करने वाली केंद्र सरकार ने इस बजट में खेती किसानी के साथ धोखा किया है। खाद पर एक दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए की सब्सिडी घटाकर अब एक दशमलव शून्य पांच लाख करोड़ रुपए किए जाने से किसानों पर महंगी खाद का बोझ पड़ना तय है। हरियाणा पुलिस कमांडो विंग की ज्वाइनिंग के लिए हरियाणा एसएससी ने जारी की डेट, चयनित उम्मीदवारों को पूरी करनी होगी यह प्रक्रिया। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की ओर से हरियाणा पुलिस कमांडो विंग की ज्वाइनिंग तीन फरवरी से शुरू होगी। इतना ही नहीं, इस दौरान भी फर्जीवाड़ा करने वाले उम्मीदवारों पर पैनी नजर रखी जाएगी। वहीं बायोमेट्रिक के साथ साथ अन्य डिटेल मेल नहीं खाने पर शिकंजा कसा जाएगा। भरोसेमंद सूत्रों का कहना है कि हरियाणा पुलिस कमांडो विंग की ज्वाइनिंग नेवल करनाल स्थित कमांडो ट्रेनिंग केंद्र में तीन फरवरी से आरंभ होगी। सभी चयनित उम्मीदवारों की इस समय बायोमेट्रिक की प्रक्रिया सबसे पहले पूरी की जाएगी। जो लोग सभी चैनल को पार कर या किसी भी प्रकार की साठगांठ करके हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की भर्ती प्रक्रिया को धोखा देकर चयनित हो गए हैं, उनको मौके पर ही दबोचा जाएगा। हरियाणा के दो स्थल सुल्तानपुर और भिंडावास राष्ट्रीय रामसर साइट में हुए शामिल। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल और वन मंत्री कंवरपाल विश्व आर्द्र भूमि दिवस के अवसर पर 2 फरवरी को गुरुग्राम जिले में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान में होने वाले राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। इस कार्यक्रम में केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव मुख्य अतिथि रहेंगे। हरियाणा में इस वर्ष विश्व आर्द्र भूमि दिवस का उत्सव और भी विशेष होगा, क्योंकि मई 2021 में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम और भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य झज्जर को रामसर साइट यानी अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि के रूप में घोषित किया गया था। उल्लेखनीय है कि सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम झज्जर राजमार्ग पर सुल्तानपुर गांव में स्थित है। यह गुरुग्राम से 15 किलोमीटर और दिल्ली से 50 किलोमीटर की दूरी पर है। यह साढ़े तीन सौ एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। भिंडावास वन्य जीवन अभ्यारण्य एक मीठे पानी की झील है जो कि हरियाणा में सबसे बड़ी है। झज्जर जिले में स्थित है। यह झज्जर शहर से लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर है। यह एक हजार एकड़ से कुछ अधिक क्षेत्र में फैली हुई है। इसे पांच जुलाई उन्नीस सौ पिचासी को वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। दुष्यंत चौटाला का बड़ा बयान, बजट रोजगार के अवसर पैदा करने वाला तथा उद्योगों व एमएसएमई सेक्टर के लिए सकारात्मक है। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत चौटाला ने केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए केंद्रीय बजट 2022-23 पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए इस बजट को युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने वाला तथा उद्योगों व एमएसएमई सेक्टर के लिए सकारात्मक बताया है। डिप्टी सीएम, जिनके पास उद्योग एवं वाणिज्य विभाग का प्रभार भी है, ने अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करते हुए कहा, केंद्र सरकार का केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस भारत के जन जन के भविष्य की आकांक्षाओं व आशाओं को पूर्ण करने वाला है। कृषि व ग्रामीण विकास, डिजिटल करेंसी, एमएसएमई, इंफ्रास्ट्रक्चर और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने वाला है। कोविड के समय में किसी भी प्रकार की टैक्स बढ़ोतरी का ऐलान नहीं किया गया है, जो सुखद है।
उत्तर प्रदेश के चुनावी मोर्चे पर डटे हरियाणा के भाजपा नेता जाट बहुल सीटों पर समीकरण साधने की रणनीति तय। हरियाणा के भाजपा नेताओं ने विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी की जीत के लिए उत्तर प्रदेश में डेरा डाल दिया है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की कमान हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री यानी कैप्टन अभिमन्यु के हवाले है। जाट एवं गुर्जर बाहुल्य करीब सवा सौ विधानसभा सीटों पर चुनाव प्रचार के लिए हरियाणा के भाजपा नेताओं ने ज़िम्मेदारी संभाली हुई है। पार्टी ने जाट नेताओं के साथ साथ गैर जाट नेताओं को उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार के लिए उतारा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत और बिजनौर ऐसे ज़िले हैं जिनकी सीमाएँ हरियाणा के करनाल, यमुनानगर, सोनीपत और पानीपत जिलों से लगती हैं। हरियाणा के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री तथा पशुपालन मंत्री जेपी दलाल को आगरा ग्रामीण विधानसभा सीट पर प्रचार के लिए विशेष तौर पर भेजा गया है। वहीं दूसरी तरफ़ जजपा संरक्षक एवं उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला, बिजली मंत्री रणजीत चौटाला, भाजपा सांसद धर्मवीर सिंह, ब्रजेंद्र सिंह, राज्य मंत्री कमलेश ढांडा और विधायक महिपाल ढांडा की भी ड्यूटी लगा रही है। तमाम पार्टी नेता अपनी अपनी टीम के साथ मोर्चे पर डटे हुए हैं। साथ ही पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर रामविलास शर्मा फतेहपुर सीकरी में प्रचार की कमान संभाले हुए हैं। हरियाणा में खुले स्कूल दसवीं से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को बुलाया। पहले दिन विद्यालयों में काफ़ी कम संख्या में पहुँचे विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों के लिए मंगलवार से विद्यालय खोले गए हैं। विद्यालय खोलने को लेकर शिक्षा विभाग की तरफ़ से सभी तैयारियाँ एक दिन पहले ही पूरी कर ली गई थी। बता दें कि विभाग के निदेशालय की तरफ़ से जारी एसओपी में अभिभावकों की सहमति के साथ कोरोना रोधी वैक्सीनेशन होने की अनिवार्यता भी की गई है। साथ ही कोरोना वैक्सीन के प्रमाण पत्र की भी जाँच की गई। जो विद्यार्थी बिना वैक्सीन लगवाए हुए विद्यालय पहुँचा, उसे वापस भेज दिया गया। पहले दिन विद्यालयों में काफ़ी कम संख्या में विद्यार्थी पहुँचे। विद्यालयों में विद्यार्थियों का पहुँचने का समय सुबह 10 बजे का ही रहा। Kaithal court vacancy 2022 update. Kaithal court ने निकाले दसवीं पास युवाओं के लिए प्रोसेस सर्वर के पदों पर सीधी भर्ती। जल्दी करें आप भी आवेदन। जिला न्यायालय कैथल अनुबंध आधार पर प्रोसेस सर्वरों की भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित करता है। इच्छुक उम्मीदवार सीधे भारतीय डाक के माध्यम से अपना आवेदन पत्र भेजकर आवेदन कर सकता है। आवेदन फॉर्म शुरू होने की तारीख एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस थी। वहीं आवेदन पत्र की अंतिम तिथि पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। उम्मीदवार की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष होनी चाहिए तो वहीं अधिकतम आयु बयालीस वर्ष होनी चाहिए। दसवीं पास आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए सैलरी की बात की जाए तो सोलह हजार नौ सौ रुपए से लेकर तिरपन हजार पाँच सौ रुपए तय की गई है। हरियाणा में कोरोना से जनवरी में दो सौ उनसठ की मौत तो वहीं पच्चीस हजार पाँच सौ सड़सठ एक्टिव केस। इकतीस जनवरी को आए तीन हजार पाँच सौ तिरसठ संक्रमित, वहीं उन्नीस मरीजों की मृत्यु भी हुई। हरियाणा में कोरोना संक्रमण के पच्चीस हजार पाँच सौ सड़सठ एक्टिव केस हैं। वहीं जनवरी महीने की बात की जाए तो इन इकतीस दिनों में दो सौ उनसठ कोरोना मरीजों की मौत हो गई। इकतीस जनवरी को मरने वालों की संख्या उन्नीस रही। जनवरी के अंतिम सप्ताह में एक सौ ग्यारह लोगों की मौत हुई है, जबकि बाकी चौबीस दिनों में एक सौ अड़तालीस लोगों की। रिकवरी रेट की बात की जाए तो छियानवे दशमलव दो दो प्रतिशत पहुंच गया है। प्रदेश में ओमिक्रॉन का कोई केस एक्टिव नहीं बचा है। प्रदेश में अब एकमात्र गुरुग्राम ऐसा जिला है जहां पर ग्यारह सौ पचपन केस हैं, तो वहीं फरीदाबाद में दो सौ उन्नीस और हिसार में दो सौ तिहत्तर केस हैं।
बजट 2022 निर्मला सीतारमन ने इस बार केवल एक घंटा 31 मिनट में निपटा दिया बजट भाषण। 2019 में था सबसे देर तक तो वहीं 2020 में सबसे लंबा भाषण। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने मंगलवार को अपना चौथा बजट पेश किया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ठीक 11 बजे बजट भाषण के लिए खड़ी हुई थी और उन्होंने बारह बजकर इकतीस मिनट पर अपना भाषण समाप्त कर दिया। इस बार उन्होंने इक्यानवे मिनट में टैबलेट के ज़रिए बजट की एक एक बात रखी। उम्मीदों की लहर धरी की धरी रह गई तो वहीं निर्मला सीतारमन ने बजट पेश कर दिया। बोली, एक घंटा इकतीस मिनट, लेकिन सब कह रहे थे कि यह बजट महज भाषण लगा। टैक्स स्लैब नहीं बदला है, कोरोना से जुड़ी कोई रियायत नहीं दी गई है, किसानों को सिर्फ़ कहने को मिला है। वहीं सरकार अब डिजिटल करेंसी भी पेश करेगी। साथ ही इन्वेस्टमेंट का सबसे पॉपुलर ज़रिया बन चुकी क्रिप्टो करेंसी की कमाई पर तीस परसेंट टैक्स लेगी। इनके साथ दो नई घोषणाएँ भी की हैं। पहली एनिमेशन, विजुअल इफ़ेक्ट, गेमिंग और ग्राफिक्स, यानी एवीजीसी सेक्टर में रोज़गार की संभावना को देखते हुए एवीजीसी प्रमोशन टास्क फोर्स बनाएगी सरकार। तो वहीं दूसरी प्रोफेशनल एजुकेशन के लिए डिजिटल यूनिवर्सिटी भी। बजट 2022 में महज आठ बातें हैं जो आपसे साझा करने लायक हैं, वो हम कर रहे हैं। नंबर एक की बात करें तो इंतज़ार था कि इनकम टैक्स स्लैब में बदलाव होगा। नौवें साल भी इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। टैक्स फ्री इनकम की लिमिट बढ़ाने की उम्मीद थी, यह घोषणा भी धरी की धरी रह गई। वहीं नंबर दो की बात करें तो उम्मीद थी कि अस्सी सी का दायरा बढ़ाया जाएगा। कोरोना काल में वर्क फ्रॉम होम कल्चर में ढल चुके एम्प्लॉयज़ को राहत मिलती दिखाई देगी, पर ऐसा नहीं हुआ। वर्क फ्रॉम होम वर्कर के लिए कोई खास यानी कि स्पेशल अलाउंस नहीं हुआ। नंबर तीन की बात करें तो कोरोना के वक्त सबसे ज़्यादा प्रभावित कारोबारी हुए। एमएसएमई के लिए अगले पांच साल के लिए छह हज़ार करोड़ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस, तो वहीं ई पोर्टल लॉन्च किया गया। नंबर चार की बात करें तो उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि को छह हज़ार से बढ़ाकर नौ हज़ार कर देंगे, पर ऐसा नहीं हुआ। हाँ, कुछ और ऐलान हुए जो निश्चित तौर पर किसान के लिए फायदेमंद होंगे। वहीं नंबर पांच की बात करें तो महिलाएं इनकम टैक्स छूट चाहती थी, होम लोन और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट पर रियायतों की उम्मीद कर रही थी, लेकिन ऐसी कोई बड़ी घोषणा नहीं हुई जिससे उनकी कमाई या फिर खर्च में राहत हो। वहीं दो लाख आंगनवाड़ी अपग्रेड होकर सूक्ष्म आंगनवाड़ी बनेंगी, हीरो के गहने सस्ते होंगे, नकली गहनों पर कस्टम ड्यूटी चार सौ रुपए प्रति किलो होगी, ये कुछ घोषणाएं हुई। वहीं नंबर छह की बात करें तो कोरोना की तीसरी लहर जारी है। पिछली बार हेल्थ सेक्टर को दो लाख अड़तीस हजार रुपए करोड़ दिए गए थे, इस बार इसे बढ़ाकर पचास परसेंट बढ़ाए जाने की उम्मीद रखी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हाँ, सोशल वेलफेयर का बजट जरूर बढ़ा है। वहीं नंबर सात की बात करें तो सबसे पॉपुलर इन्वेस्टमेंट मीडियम यानी क्रिप्टो करेंसी को लीगल कर दिया गया है। भारत में दस करोड़ से ज्यादा क्रिप्टो करेंसी यूजर्स हैं। डिजिटल करेंसी को लेकर भी बड़ा ऐलान किया गया है। क्रिप्टो करेंसी से होने वाली कमाई पर अब तीस परसेंट का टैक्स सरकार लेगी। डिजिटली एसेट्स ट्रांसफर करने पर एक परसेंट टीडीएस लगेगा। वहीं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इस साल लाएगा डिजिटल करेंसी। और अब बात नंबर आठ और आखिरी पॉइंट की, तो रेलवे को लेकर कोई बड़ा ऐलान नहीं हुआ है। इसके मायने यह है कि यात्री किराए में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। इसके अलावा बुलेट ट्रेनों और वर्ल्ड क्लास स्टेशनों का भी कोई जिक्र नहीं किया गया है।
बजट 2022 में निर्मला सीतारमण ने कुछ और अहम ऐलान किए हैं, वो भी आप जान लीजिए। नंबर एक की बात करें तो 60 लाख नए रोजगार सृजित किए जाएंगे। नंबर दो की बात करें तो गरीबों के लिए 80 लाख घर बनाए जाएंगे, इसके लिए अड़तालीस हजार करोड़ रुपए का बजट जारी किया गया है। नंबर तीन की बात करें तो 2022-23 में ई पासपोर्ट जारी किए जाएंगे, जिनमें चिप लगी होगी। वहीं नंबर चार की बात करें तो डाकघरों में भी अब एटीएम लगेंगे। और नंबर पांच पर पीएम ई विद्या का एक क्लास एक टीवी चैनल प्रोग्राम बारह चैनल से बढ़ाकर दो सौ चैनल किया जाएगा। चैनल क्षेत्रीय भाषा में होंगे। वहीं व्यावसायिक शिक्षा के लिए भी डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सीटेट आंसर की 2021 जारी कर दी गई है। यह सीटेट दिसंबर 2021 के आंसर की है, यानी परीक्षा 13 दिसंबर 2021 से 13 जनवरी 2022 तक आयोजित की गई थी, उसकी आंसर की जारी की गई है। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से दस हजार एक सौ सत्तावन पदों पर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती विज्ञप्ति जारी कर दी गई है, जिसके लिए अठारह से चालीस साल तक की उम्र के अभ्यर्थी आठ फरवरी दो हजार बाईस से नौ मार्च दो हजार बाईस मध्य रात्रि बारह बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।